हेलो दोस्तों, आप सभी का अपने चैनल पर स्वागत है। आज हम आपको सामाजिक विज्ञान में हमारा टॉपिक है संसद। तो संसद को आज हम पूरा अच्छे से पढ़ लेंगे और आपको पूरी वीडियो देखनी है। अगर आपको पूरी वीडियो हेल्पफुल लगे तो सब्सक्राइब कर लें पहली बात, जिसने किया नहीं है, और लाइक ज़रूर करें। तो चलिए देखते हैं कि लोकसभा के बारे में। संसद में दो सदन होते हैं, एक निम्न सदन, एक उच्च सदन। निम्न सदन है लोकसभा, उच्च सदन है राज्यसभा। तो आज हम लोकसभा के बारे में बात करेंगे। लोकसभा क्या है, इसमें क्या-क्या होता है और भारत में इसका क्या महत्व है, वो सब कुछ हम जानते हैं आज के वीडियो के द्वारा। तो चलते हैं, करते हैं शुरुआत। लोकसभा की रचना या संगठन, कॉस्मोपॉलिटन ऑफ लोकसभा। लोकसभा संसद का प्रथम या निम्न सदन है। इसे लोकप्रिय सदन भी कहते हैं। चलिए देखिए, तो आपने इतना कुछ जान लिया कि लोकसभा संसद का प्रथम या निम्न सदन है, इसे लोकप्रिय सदन भी कहते हैं। यहाँ से एक क्वेश्चन बनेगा कि आ, संसद में निम्न सदन किसे कहा जाता है, तो वहाँ आपको क्वेश्चन में ऑप्शन दिया होगा राज्यसभा, लोकसभा या फिर दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो आपको वहाँ पर ऑप्शन में लोकसभा पर टिक लगाना है। आपका आंसर बहुत सही और उम्दा आंसर है। चलिए फिर, क्योंकि इसके सदस्य जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होते हैं। लोकसभा राज्यसभा से अधिक शक्तिशाली होती है और अनेक प्रसंगों में संसद का आशय लोकसभा से ही लिया गया है। सदस्य संख्या, मूल संविधान में लोकसभा की सदस्य संख्या 500 निश्चित की गई थी, लेकिन समय-समय पर इसमें वृद्धि की गई। इकतीसवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ चौहत्तर के अनुसार लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या पाँच सौ सैंतालीस निश्चित की गई थी, परंतु अब गोवा, दमन दीव पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस द्वारा निश्चित किया गया है कि लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या पाँच सौ बावन हो सकती है। इनमें से अधिकतम 530 सदस्य राज्यों के निर्वाचन क्षेत्रों से, अधिकतम 20 सदस्य संघीय क्षेत्रों से निर्वाचित किए गए किए जा सकेंगे एवं राष्ट्रपति आंग्ल भाषा आंग्ल भारतीय वर्ग के अधिकतम दो सदस्य का मनोनयन कर सकेंगे। तो राष्ट्रपति आंग्ल भारतीय वर्ग के दो सदस्य का मनोनयन करेंगे, मनोनीत करेंगे। चलिए यहाँ से क्वेश्चन बनेगा कि लोकसभा के अधिकतम सदस्य संख्या कितनी होती है। आपको वहाँ पर ऑप्शन दे दिया जाएगा 550, 520, 521 और पाँच सौ बावन। आपको वहाँ पर टिक लगाना है पाँच सौ बावन और जिन्होंने क्वेश्चन का आंसर पाँच सौ बावन किया है वो बहुत अच्छी जानकारी अपने संसद के बारे में रखते हैं। तो चलिए फिर आगे देखते हैं। वर्तमान में लोकसभा की सदस्य संख्या 545 है। इन सदस्यों में 530 सदस्य 28 राज्यों से, 13 सदस्य 7 संघीय क्षेत्रों से निर्वाचित होते हैं तथा दो सदस्य आंग्ल भारतीय वर्ग के प्रतिनिधि के रूप में राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत हैं। भारतीय संविधान में व्यवस्था की गई है, की गई थी कि 10 वर्ष पश्चात होने वाली गणना के आधार पर परिसीमन आयोग लोकसभा में राज्यों व संघीय क्षेत्रों के प्रतिनिधियों की संख्या निश्चित करेगा। तो परिसीमन आयोग ये जो है गणना के आधार पर लोकसभा में राज्यों व संघीय क्षेत्रों के प्रतिनिधियों की संख्या जो है निश्चित करेगा। ऐसा दस वर्ष पश्चात दस वर्ष पश्चात मतलब कि ऐसा व्यवस्था करी गई थी हमारे संविधान में। किस आयोग की व्यवस्था करी गई थी? परिसीमन आयोग की। तो संविधान की इस व्यवस्था के अंतर्गत उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के आधार पर भविष्य के लिए लोकसभा निर्वाचित सदस्यों की संख्या निश्चित की गई। वर्तमान समय में राज्यों व संघीय क्षेत्रों को लोकसभा में जो प्रतिनिधित्व प्राप्त है उसे उपर्युक्त तालिका के आधार पर समझा जा सकता है। तो देखते हैं। बयालीसवें संवैधानिक संशोधन 1976 के पूर्व यह व्यवस्था थी कि प्रति 10 वर्ष पर जनगणना होने के बाद लोकसभा और विधानसभाओं के चुनाव क्षेत्रों का पुनर्निर्धारण करने के लिए परिसीमन आयोग गठित किया जाता था। बयालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा इस व्यवस्था को समाप्त करते हुए निश्चित किया गया था कि ये निर्वाचन क्षेत्र 200 2001 ईस्वी तक ही रहेगा। हाँ, तो बयालीसवें संवैधानिक संशोधन में ऐसा निश्चित कर दिया गया था कि 2001 ईस्वी तक यह जो व्यवस्था है वो रहेगी।
और तक वही रहेंगे, ठीक है, जो 1971 की जनगणना के आधार पर निर्धारित किए गए हैं। इकहत्तरवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा इस व्यवस्था में पुनः परिवर्तन किया गया कि निर्वाचन क्षेत्रों की कुल संख्या तो 2001 ईस्वी तक यही रहेगी, लेकिन अनुसूचित जातियों के आरक्षित स्थानों का क्रमावर्तन तदनुज पद पदवत करने के लिए एक सीमांकन आयोग स्थापित होगा। तो अब कौन सा आयोग स्थापित होगा? सीमांकन आयोग। देखिए जितने आयोग हैं उनको अच्छे से पढ़ लीजिए, कुछ रिलेटेड क्वेश्चन इसमें से आएंगे। जनजातियों के लिए आरक्षित स्थानों का क्रमावर्तन नहीं होगा, चलिए साफ साफ कह दिया गया। फिर अगस्त 2001 में संसद द्वारा पारित इक्यानवे संवैधानिक संशोधन विधेयक के अनुसार लोकसभा एवं विधानसभाओं की सीटों की संख्या में 2026 तक कोई छेड़छाड़ नहीं की गई की जाएगी। विधेयक में किए गए प्रावधानों के अनुसार सीटों की संख्या यथावत रखते हुए राज्यों में निर्वाचन क्षेत्रों का पुनर्सीमन किया जा सकेगा। इसके लिए बाद में परिसीमन आयोग का संवैधानिक निकाय होगा। निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना पर आधारित होगा। तो 2026 तक एक ऐसा सन है जिसमें क्या होगा, पुनर्सीमन जो है एक आपका प्रावधान वो यथावत वैसा ही रहेगा। 2026 के बाद क्या चेंजेस होते हैं वो तो 2026 आने के बाद ही पता चलेगा। तो चलिए आगे देखते हैं, निर्वाचन के बारे में बात करते हैं कि लोकसभा में कैसे निर्वाचन होता है। लोकसभा के सदस्यों का चुनाव प्रत्यक्ष रूप से वयस्क मताधिकार के आधार पर होता है। तो वयस्क यानी कि 18 वर्ष की उम्र के आयु तक के जो व्यक्ति होते हैं, जो जो होते हैं व्यक्ति, उनको अधिकार होता है अपना मताधिकार वो अपने चुने हुए लोकायुक्त सदस्य को दे। तो इकसठवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ नवासी के अनुसार भारत में 18 वर्ष की आयु प्राप्त व्यक्ति को वयस्क माना गया है। वहाँ पर क्वेश्चन अब यहाँ से ऐसे आएगा कि किस संशोधन के तहत 18 वर्ष की आयु के व्यक्ति को अपना मताधिकार देने का अधिकार प्राप्त है। तो आपको इकसठवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ नवासी।
को टिक लगाकर अपने नंबर को सिक्योर करना है, सेव करना है। याद रखिएगा, इकसठवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ नवासी के अनुसार 18 वर्ष का जो व्यक्ति है वो वयस्क माना गया है। अब लोकसभा के सभी निर्वाचन क्षेत्र एकल सदस्यीय रहेंगे, एकल सदस्यीय रहेंगे, रखे गए हैं। फिर क्या होगा, प्रतिनिधित्व का अनुपात कुछ अपवादों को छोड़कर यथासंभव समस्त देश में समान रखने का प्रयत्न किया जाएगा। मूल संविधान में अनुसूचित जातियों तथा जनजातियों हेतु 10 वर्ष की अवधि के लिए स्थान सुरक्षित रखे गए थे, किंतु बाद में अवधि बढ़ा दी गई। संवैधानिक संविधान के उन्यासीवें संवैधानिक संशोधन, important point for this, October 1999 के अनुसार अब उनके लिए 25 जनवरी 2010 ईस्वी तक स्थान आरक्षित कर दिए गए हैं। सदस्यों के लिए योग्यताएँ देखते हैं कि लोकसभा के सदस्यों की क्या योग्यताएँ होनी चाहिए। तो लोकसभा के सदस्यों के लिए संविधान के अनुसार निम्न योग्यताएँ होनी आवश्यक हैं। नंबर एक, वह व्यक्ति भारत का नागरिक हो, उसकी आयु 25 वर्ष या इससे अधिक हो, भारत सरकार अथवा किसी राज्य सरकार के अंतर्गत वह कोई लाभ का पद धारणा किए हो, वह किसी न्यायालय द्वारा पागल न ठहराया गया हो और न ही वो दिवालिया हो। इन योग्यताओं के अतिरिक्त अन्य योग्यता निर्धारित करने का अधिकार संविधान के द्वारा संसद को दिया गया है। इस अधिकार के सदस्य अंतर्गत संसद ने उन्नीस सौ इक्यावन में जनप्रतिनिधित्व अधिनियम पीपल रिप्रेजेंटेशन एक्ट पास कर संसद सदस्यों के निम्न योग्यताएं निर्धारित की हैं। तो देखते हैं, अनुसूचित जातियों से संबंधित सुरक्षित स्थान के उम्मीदवार के लिए आवश्यक है कि वे अनुसूचित जाति के सदस्य हों। इसी प्रकार जनजाति से संबंधित सुरक्षित स्थान के उम्मीदवारों के लिए आवश्यक है कि वे जनजाति के सदस्य हों। वे व्यक्ति समस्त भारतीय क्षेत्र में किसी भी स्थान से अनुसूचित जाति या जनजाति के सदस्य हो सकते हैं, किंतु यह बात असम के स्वतंत्र जिलों तथा जनजाति पर लागू नहीं है। देखिए, कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पर कुछ नियम लागू नहीं होते हैं, तो उनको आपको ध्यान रखना है, स्पेशली है।
तो <clears throat> देखते हैं, असम में जनजातियों के सुरक्षित स्थान से उम्मीदवार बनने के लिए उस जनजाति का होना और उस संसदीय निर्वाचन क्षेत्र का या उस स्वतंत्र जिले के किसी अन्य निर्वाचन क्षेत्र का निर्वाचक होना आवश्यक है। नंबर तीन, अन्य किसी स्थान से उम्मीदवार होने के लिए भारत में किसी भी संसदीय निर्वाचन क्षेत्र का निर्वाचक होना आवश्यक है, अर्थात किसी भी निर्वाचन क्षेत्र से उसका नाम मतदाता सूची में होना चाहिए। तो संसद वही बनेगा जो जिसका किसी निर्वाचन क्षेत्र से मतदाता सूची में उसका नाम होना आवश्यक है, उसको भी मत देने का हक होना चाहिए, वो भी उस सूची में होना चाहिए। निर्वाचन संबंधी अपराध के लिए दोषी पाए गए व्यक्ति को निर्वाचन आयोग द्वारा संसद का चुनाव लड़ने के अयोग्य घोषित किया जा सकता है। उसने किसी पांचवा नंबर, उसने किसी अपराध के लिए दो वर्ष से अधिक सजा न पाई हो तथा उसे जेल से छूटने पाँच वर्ष से अधिक हो गए हों। देखिए, तो कम से कम पाँच वर्ष के लिए वो जेल से छूट चुका हो, उसका जो है ड्यूरेशन टाइम पाँच वर्ष तक का हो चुका होना चाहिए। छठा है आपका, उसे सरकार से संबंधित किसी ठेके में हिस्सेदार ना होना चाहिए और ना सरकार से संबंधित किसी कारखाने में उसका कोई हित होना चाहिए। <clears throat> उसे बेईमानी या राजद्रोह के कारण सरकारी नौकरी से ना निकाला गया हो। इस प्रकार के अपराध के पाँच वर्ष बाद ही वह संसद की सदस्यता प्राप्त कर सकता है। तो चलिए, हमने बात कर लिया लोकसभा के सदस्य की क्या योग्यताएँ होनी चाहिए। देखिए, हमारा जो वीडियो बनाने का जो उद्देश्य है वो आप तक सही जानकारी पहुंचाना है। तो आप इस पर मत ध्यान दीजिए कि आपको बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ रहा है, कम पढ़ना पड़ रहा है, पर आपका पूरा कंटेंट पूरा हो रहा है। तो कम से कम आप इसका शुक्रिया कीजिए कि कंटेंट मिल रहा है। इससे आपको कहीं खोजना भी नहीं पड़ेगा, आपको सिर्फ पढ़ाई करना है। तो चलिए पढ़ते हैं। दिसंबर 1988 में जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में संशोधन कर आतंकवादी गतिविधि, तस्करी, जमाखोरी, मुनाफाखोरी, खाद्य पदार्थों एवं दवाओं में मिलावट करने वाले विदेशी मुद्रा नियम अधिनियम फेरा का उल्लंघन करने वाला तथा महिलाओं के खिलाफ अपराध करने वाले व्यक्ति को संसद या राज्य के विधानमंडल का चुनाव लड़ने के अयोग्य घोषित कर दिया गया है। जनवरी उन्नीस सौ बानवे में जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में संशोधन कर यह व्यवस्था की गई है कि लोकसभा या विधानसभा चुनाव के दौरान यदि कोई निर्दलीय उम्मीदवार की मृत्यु हो जाए तो चुनाव स्थगित नहीं होंगे। चुनाव तभी स्थगित होंगे जब किसी मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल चुनाव आयोग में पंजीकृत दल के उम्मीदवार की मृत्यु हो गई हो। तो राजनीतिक दल में आप जानते हैं बीजेपी, बसपा है, कांग्रेस है, तो ये सारे दल हैं जो राजनीतिक दल हैं जिनको मान्यता भी मिली हुई है। तो देखते हैं लोकसभा की गणापूर्ति कुल सदस्य संख्या का दसवां भाग अथवा पचपन सदस्यों से होती है। राष्ट्रपति समय समय पर दोनों सदनों का या किसी एक सदन का सत्रावसान कर सकता है, लोकसभा को भंग कर सकता है। तो राष्ट्रपति को इतनी पावर मिली होती है कि वो कर सकता है। अध्यक्ष को सदन को अनिश्चित काल के लिए स्थगित करने की शक्ति प्राप्त होती है। सदन को एक बार अनिश्चित काल के लिए स्थगित करने के पश्चात उसे फिर से बुलाने की शक्ति भी अध्यक्ष को प्राप्त है, परंतु सत्रावसान हो जाने पर केवल राष्ट्रपति ही सदनों की बैठक आमंत्रित कर सकता है। तो राष्ट्रपति को उतना अधिकार प्राप्त है कि सत्रावसान है फिर भी वो बैठक कर सके। संविधान के अधीन केवल लोकसभा को ही विघटित किया जा सकता है और इसके विघटित हो जाने पर इसके समक्ष या कि इसकी किसी समिति के समक्ष लंबित सब कार्य व्यपगत हो जाता है। यदि लोकसभा विघटित कर दी जाए तो राज्यसभा में पेश किए गए विधेयक जो लोकसभा द्वारा पास न किए गए हों परंतु अभी राज्यसभा में लंबित हों, व्यपगत नहीं होते। अध्यक्ष सदन में सिवाय उस स्थिति के जब किसी प्रस्ताव पर दोनों पक्षों के समान मत हो, अन्यथा मतदान नहीं करता। स्वतंत्रता के बाद एक ऐसा अवसर नहीं आया जबकि अध्यक्ष को अपना निर्णायक पद मत का प्रयोग करना पड़ा हो। तो देखते हैं कार्यकाल। तो लोकसभा का कार्यकाल कितने टाइम का है वो देखते हैं। कार्यकाल पाँच वर्ष का है। अधिकतर देखिए कोई भी सरकारी गवर्नमेंटेड है तो वहाँ पर पाँच वर्ष होता है अधिकतर। तो अब एक इस तरीके से याद कर लीजिए, यहाँ से क्वेश्चन बनेगा कि लोकसभा का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है। वहाँ पर आपको पाँच, छः और चार वर्ष या इनमें से कोई नहीं, तो आपको पाँच वर्ष पर टिक लगाना है और अपने नंबर्स को सेव करना है। प्रधानमंत्री के परामर्श के आधार पर राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा को समय से पूर्व भी भंग किया जा सकता है। ऐसा अब अब तक आठ बार उन्नीस सौ सत्तर, सतहत्तर और उन्यासी, चौरासी, नवासी और इक्यानबे दिसंबर एक तथा अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानबे में किया गया है। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ, आठ बार इसको आ, ऐसा किया गया है कि लोकसभा पहले ही भंग कर दी गई। संकट काल की घोषणा लागू होने पर संसद विधि द्वारा लोकसभा के कार्यकाल में वृद्धि कर सकती है, जो एक बार में एक वर्ष से अधिक न होगी। 1976 में लोकसभा का कार्यकाल दो बार एक एक वर्ष के लिए बढ़ाया गया था। अधिवेशन की बात करें तो लोकसभा और राज्यसभा के अधिवेशन राष्ट्रपति द्वारा ही बुलाए और स्थगित किए जाते हैं। इस संबंध में नियम केवल यह है कि लोकसभा की दो बैठकों में छः माह से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए। तो ये तो रहा अधिवेशन। अब देखते हैं संयुक्त अधिवेशन। संयुक्त अधिवेशन राष्ट्रपति द्वारा निम्न तीन स्थितियों में बुलाया जा सकता है। विधेयक एक सदन से पारित होने के बाद जब दूसरे सदन में जाए, तब यदि नंबर एक पॉइंट दूसरे सदन का द्वारा विधेयक अस्वीकार कर दिया गया या विधेयक पर किए जाने वाले संशोधनों के बारे में दोनों सदन अंतिम रूप से असहमत हो गए हैं या दूसरे सदन को विधेयक प्राप्त होने की तारीख से उसके द्वारा विधेयक पारित किए बिना छः माह से अधिक बीत गए हैं। संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा के स्पीकर द्वारा की जाती है और संयुक्त अधिवेशन में विधेयक के भाग्य का निर्णय दोनों के समस्त उपस्थित और मतदान में भाग लेने वाले सदस्यों के बहुमत से होता है। वित्त विधेयक के संबंध में लोकसभा का निर्णय अंतिम होता है, अतः वित्त विधेयक पर संयुक्त अधिवेशन की कोई व्यवस्था नहीं है। इनमें से कोई भी कंडीशन है तो जो है विधेयक के बारे में ऐसा कुछ मत है। चलिए आगे देखते हैं। लोकसभा के पदाधिकारी, अध्यक्ष या उपाध्यक्ष के बारे में बात करते हैं। संविधान के अनुच्छेद तिरानबे के अनुसार लोकसभा स्वयं ही अपने सदस्यों में से एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष निर्वाचन करेगी। अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष को उनके पद से हटाना भी जा सकता है। यदि लोकसभा के तत्कालीन सदस्यों से इस आशय का प्रस्ताव पास हो जाए, परंतु इस प्रकार का कोई प्रस्ताव लोकसभा में तभी पेश हो सकेगा जबकि इस प्रकार के प्रस्ताव को पेश करने के लिए कम से कम चौदह दिन की पूर्व सूचना दी गई हो। संविधान के अनुसार लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को संसद द्वारा निर्धारित वेतन और भत्ते प्राप्त होंगे। अध्यक्ष द्वारा पदत्याग, पदच्युत या अन्य किसी कारण से अध्यक्ष की अनुपस्थिति की स्थिति में उपाध्यक्ष लोकसभा की अध्यक्षता करता है। अध्यक्ष के कार्य और शक्तियाँ। भारतीय लोकसभा के अध्यक्ष की लगभग वही अधिकार हैं जो ब्रिटिश लोक सदन हाउस ऑफ कॉमन्स के अध्यक्ष को हैं। यानी शक्तियों का उल्लेख इस प्रकार से अध्यक्ष के द्वारा लोकसभा की सभी बैठकों की अध्यक्षता की जाती है और उन अध्यक्ष होने के नाते उनके द्वारा सदन में शांति व्यवस्था और अनुशासन बनाए रखने का कार्य किया जाता है। यदि उनकी दृष्टि में सदन के किसी सदस्य का आचरण अनुचित हो तो वह उसे सदन से बाहर भेज सकता है। कोई सदस्य उनकी आज्ञा न माने वह सदन की कार्यवाही में निरंतर बाधा डाले तो उसकी सदस्यता को निलंबित यानी कि सस्पेंड कर सकता है। लोकसभा का समस्त कार्यक्रम और कार्यवाही अध्यक्ष के द्वारा ही निश्चित की जाती है। वह सदन के नेता के परामर्श से विभिन्न विषयों को भाषण देने की अनुमति वही देता है और भाषणों का क्रम भी उसी के द्वारा निश्चित किया जाता है। वह विभिन्न विधेयकों, प्रस्तावों आदि पर मतदान कराकर परिणाम घोषित करता है। प्रश्नों को स्वीकार अस्वीकार करने का कार्य वही करता है और काम रोको प्रस्ताव की भी अनुमति से ही पेश, उसकी अनुमति से ही पेश हो सकता है। प्रक्रिया संबंधी सभी विवादों का निर्णय अंतिम होता है। जो उसका निर्णय होता है, जो कोई भी प्रक्रिया संबंधी है, अगर वो उसका निर्णय अंतिम होता है। चलिए फिर देखते हैं तीसरा पॉइंट। वह सदन की कुछ समितियों का पदेन सभापति होता है। प्रवर समिति यानी सेलेक्टेड कमिटीज़ के सभापतियों का वही नियुक्त करता है। इन समितियों के द्वारा उन उसके निर्देशन में ही कार्य किया जाता है। अध्यक्ष ही यह निश्चय करता है कि कोई विधेयक वित्त विधेयक है अथवा नहीं। संसद और राष्ट्रपति के बीच सारा पत्र व्यवहार उसके ही द्वारा होता है। कार्यपालिका व शासन की अन्य सत्ताओं से सदन के सदस्यों के अधिकारों की रक्षा कार्य अध्यक्ष के द्वारा ही किया जाता है। इस प्रकार लोकसभा के अध्यक्ष की शक्तियाँ काफ़ी विस्तृत हैं। वस्तुतः वह सदन की शक्ति, प्रतिष्ठा तथा गौरव का द्योतक होता है। इतनी तो बात हमने लोकसभा के अध्यक्ष के बारे में कर ली। तो चलिए आज के सेशन को यहीं करते हैं समाप्त। फिर आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। उम्मीद है आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। आपको अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगे, आप शुरू से आखिरी तक देखिए, आपको हेल्पफुल लगी हो तो आप जो है लाइक ज़रूर कर दें। यह आपका कर्तव्य है कि अच्छी चीज़ों की प्रशंसा आप करें और सब्सक्राइब कर लें चैनल अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, और बेल आइकन को प्रेस कर दें। आपको कमेंट करना ज़रूरी है, आपको कंटेंट कैसा लगा लिख भेजिए। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में, लेते हैं आपसे विदा।